ग्रहन अक्षत्र तारे और सितारे बदलते हैं अपनी चाल और आपके आचारे बताते हैं आपकी राशियों का हाल मित्रो सादर जैसी क्रश्न हमारे यूटूब चेनल में आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है मैं हूँ आपके साथ आचरधर मिंद्र शास्त्री आज हम आपको बताने जा रहे हैं देनिक राशिफल ये राशिफल है 11 मई 2024 शनिवार का दिन है वैशाक महा के शुकलपक्ष की चतूर्थी ती थी है इस दिन म्रक्षिरा नामक नक्षत्र होगा तथा मिथुन राशी में चंद्रमा विराजित रहेंगे दिशासूल की अगर हम बात करें तो पूर दिशा में होंगे इसलिए पूर दिशा की यात्रा करना नुकसान दायक सिद्ध होगा अगर किसी कारण वस्पूर्दुशा की यात्रा करना बहुत ज़्यादा वश्यक हो तो अद्रक का सेवन करके यात्रा का शुभारंब कर सकते हैं राहुकाल जो की सुभा नो बजे से लेके साड़े दस बजे तक रहेगा राहुकाल के दोरान कोई भी शुभिया मांगली कारिक्रम आपको संपन्न नहीं करना चाहिए हालाकि राहुकाल का निर्णे आप अपने क्षेत्र के पंचांग अठ्वा केलेंडर के नुसर कर सकते हैं क्योंकि राहुकाल कई छेत्रों में माना जाता है और कई छेत्रों में नहीं भी माना जाता है। मेश मितुन सिंग तुला एवन धनु ये पांच राशियां सबसे दिख भागिशा लेने वाली है। शुब मुर्त की अगर हम बात करें तो शनिवार का दिन है और शनिवार के दिन जो सबसे पहला चोग्रिया रहेगा। वो सुबह साड़े साथ बजे से लेकर के नो बजे तक शुब का चोग्रिया रहेगा। तथा उसके बाद दो पहर बारा बजे से लेकर के डेड़ बजे तक चर का चोग्रिया रहेगा। तथा तीन बजे से लेकर शाम को साड़े चार बजे तक अमरत का चोग्रिया रहेगा। इस दोरान योडिये आप कोई भी शुप काम करेंगे, मांगली कारी करेंगे, नया काम करेंगे, तो आपको अधिक से अधिक फाइदे का संयोग निर्मित हो सकता है। अब हम आपको मेश से लेकर के मीन सभी 12 राश्यवालों का देनिक राश्यवल बताने जा रहे हैं। आपको फाइदा होगा तथा संतान की प्रगति के भी शुब समयचार आपको प्राप्त होंगे। बना रहेगा। शामाजी कल्यानकारी संस्था में आपका उत्तम योगदान रहेगा जिसकी वजह से आपकी प्रसंसा होगी। दूसरों की पारिबारिक मामलों में उलजने से आपको बचना चाहिए। अनथा आपको नुकसान हो सकता है। उपाई के रूप में किसी भी गरीब व्यक्ति को आटा या गेहूं का दान करेंगे तो आपका दिन शुफलदाई साबित होगा। आपका भागिशाली अंक नौ होगा, भागिशाली रंग आपका सफेद होगा। अब हम बात करते हैं करकराशी की। इस समय दिल की बजाए दिमाग से काम लेने की अवशकता है। गरह स्थितिया आपके पक्ष में बनी हुई है। अतहा आप अपने काम को पूरी गंभीरता वसंजिगीद्गी से अंजाम दे भविशी को लेकर कोई सकारात्मक योजना बनेगी। शाश्की कारियों को सुलजाने के लिए किसी अनुभव विक्ति का सहयोग आपको मिलेगा। जिससे उलजे हुए सभी काम आपके सुलज जाएंगे। और कुछ लोग आपके खिलाप नकारात्मक वातावरन बनाने का प्रयास करेंगे। लेकिन वो सफल नहीं हो पाएंगे। उपाई के रूप में यदि आप भोजन के बाद में कोई भी फल खाएंगे तो आपका दिन शुफलदाई साबित होगा। आपका भागिशाली अंक आठ होगा। भागिशाली रंग आपका बादामी होगा। अब हम बात करते हैं सिंग रासी की। किसी प्रतिष्ठित व्यक्ती से मुलाकात आपकी सफलता के द्वार खोलेगी। धार्मिक क्रिया कलापों में भी आप व्यस्त रहेंगे। लोगों के साथ मेल जोल बढ़ेगा तथा पुराने तनाव से आपको मुक्ती मिलेगी। यह समय अपनी आर्थिक इसिती को मजबूत करने का है। इसलिए पूरी महनत से अपने कारियों के परती समर्पित रहे। दूसरों के मामलों में ज़्यादा इंटर्फेर करने से आपको नुकसान हो सकता है। और उपाई के रूप में यदि आप गाय को मसूर की डाल रूटी के साथ रख करके खिलाएंगे तो आपका दिन शुपलदाई साबित होगा। आपका भागिशाली अंक एक होगा। भा हम बात करते हैं कन्याराशी की। आज दिन पूर्ण तह व्यस्तत हैगा। और शाशकी कारियों में आपको बड़ी सफलता और विजय हासिल होगी। अब अपनी सुझभूज द्वारा अपने विरोधियों को प्रास्त करने में सक्षम रहेंगे। तथा अपनी ख्रमता को क कारियर, प्रोफेशन, और ध्यात्मादी कारियों में लगाएंगे। रूज मर्रा के देने कारिय बड़ी आसानी से पूर्ण होते जाएंगे। परन्तु कई मामलों में धैरिस से काम लेने की आउशकता है। जल्दबाजी तथा लापरवाही की वजह से कारियों में किसी प्रकार की रुकावट आ सकती है। अर्थिक मैमलों में इस्थितिया आपके पक्ष में नहीं है। इस समय फिजूल खर्ची पर नियंत्रन आपको रखना बहुत आवश्य होगा। और उपाई के रूप में पक्षियों को दाने डालना आपके लिए शुफलदाई साबित ह होगा। आपका भागिशाली अंक तीन होगा। भागिशाली रंग आपका हरा होगा। अब हम बात करते हैं तुला राशीगी। आपको अपने कारियों के सकारत्मक परिनाम हासिल होंगे। इसलिए अपने कारियों के प्रती पूरी तरह निस्थावान रहे। सांथी आपको इश्रडियंत्र फेला सकता है इसलिए ऐसे लोगों से बचना आपके लिए बहुत आवश्य होगा और विध्यार्थिया अपने लक्ष को ध्यान में रख करके आगे बढ़ेंगे तो आवश्य ही उनको फाइदा होगा और उपाई के रूप में शंकर भगवान के मंद में कच्चा दूद और गंगा जल चड़ाना आपके लिए शुप फलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक दो होगा भागिशाली रंग आपका लाल होगा अब हम बात करते हैं व्रश्चिक रासी की आज अपना ध्यान भावी लक्ष की और पूरी तरह आपके निर्मित होगी परंतो अपनी दिन चरिया संबंदित कारियों को व्यवस्तित पूर्ण तरीके से निप्टाने का प्रयास करें व्यस्तिता के बावजोत सामाधिक कारियों में आपका ध्यान बना रहेगा कोई भी काम जल्द बाजी न करें और व्यवसाय में बदलाव या परिवर्तन की संभाव नाए प्रबल होगी कभी कभी मंदी की वज़े से मन आपका विचलित हो सकता है और उपाई के रूप में हनुमान जी के मंदिर में सिंदूर चड़ाना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक छे होगा भागिशाली आपका लाल होगा अब हम बात करते हैं धनुराशी की समाई पिछली गलतियों से या कमियों से सीख लेकर के आगे बढ़ने का है जो मेहनत आज आप करेंगे उसके दूर गामी अच्छे परिणाम प्राप्त होंगे अपने नजदी की संबंदों को आपको बरकरार रखने की आवशकता होगी अपने जीवन में किसी प्रकार की कोई नई शुरुबात भी आप करेंगे कभी कभी फालतू कामों और दोस्तों के साथ घूमने फिरने में आपका समय बितित होगा जल्दबाजी में कोई भी नड़ने न करे और उपाई के रोप में लाल कुंकुं का तिल संपर्क को भी बढ़ाने के लिए प्रयासरत रहेंगे नए मित्र नए लोग आपके जीवन में आ सकते हैं जिनके माध्यम से आपको एक नई शुरुबात करने का आउसर मिलेगा अपने व्यक्तित्यों को आपको और अधिक प्रभावी बिनाना चाहिए अज किसी भी प्रक करने से हाथ से कोई काम निकल सकता है इसलिए ऐसे कारियों से आपको साउधानी बरतना चाहिए और उपाई के रूप में मा दुर्गा के मंदिर में लाल फूल चड़ाना आपके लिए शुफल दाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक दो होगा भागिशाली रंग आपको फाइदा भी होगा धनलाब होगा रुका हुआ पैसा भी मिलेगा मैंसम्मान के साथ साथ संतान की उन्नती और प्रगति के समाचार भी आपको प्राप्त हो सकते हैं अंजान व्यक्ति से साउधान रहे पैसो का लेन देन करते समय परम साउधानी की आउशक्ता होगी नए लोगों से व्यभार करते समय भी आपको बच करके रहना चाहिए और उपाई के रूप में भगवान गणेश जी के मंदिर में गुर चड़ाना आपके लिए शुपफल दाई साबित होगा, आपका भागिशाली अंक एक होगा, भागिशाली रंग आपका नीला होगा अब हम बात करते हैं मीन राशी की, आज का दिन पारिवारिक तथा आर्थिक दोनों दरश्टी से शुपफल प्रदान करने वाला है, व्यक्तिगत कारियों में सफलता मिलने से मानसिक शांती आपको अनुभो होगी, कठिन से कठिन कारियों के परिणाम आप अपनी द्रण न कोई ऐसा व्यक्ति आपके जीवन में आ सकता है, जो आपको सही सलह देगा, जिसके कारण आपको आगे चल करके बहुत अधिक फाइदा हो सकता है, और उपाई के रूप में घर से निकलते समय, यदि आप मिसरी और सोफ खां लेंगे, तो आपका दिन शुपफलदाई साब आपका भागिशाली अंक चार होगा, भागिशाली रंग आपका कैसरिया होगा, तो मित्रो या बारा राशी का देनिक राशी फल और उनको करने वाले उपाई तथा भागिशाली अंक और भागिशाली रंग हमने आपको बताए हैं, हमारे इस ग्यानवर्धक वीडियो को अधिक से अधिक लोगों को शेर करिएगा, लाइक करिएगा, कमेंड करिएगा और यद अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी और इसी समय सब्सक्राइब अवश्च कर लीजिए आपको और आपके पूरे परिवार को साधर जैसी करश्कन साधर धन्यवाद